अस्सलाम वालेकुम। होप कि आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही yummy, healthy and tasty पालक और आलू की रेसिपी। पालक आलू यूँ तो घर में सभी लोग बनाते हैं, लेकिन आज कुछ हम इसे नए अंदाज में बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने आधा किलो पालक और आधा किलो आलू ले लिया है। इनको छील करके काट लिया मैंने और फिर उसके बाद पैन को मैंने गैस पर चढ़ा दिया है। इसमें टू टेबलस्पून ऑयल मैंने ऐड कर दिया है। हमारे यहाँ सरसों का तेल खाया जाता है तो मैंने मस्टर्ड ऑयल डाला है और आपके यहाँ जो ऑयल खाया जाता है आप वो ऑयल यूज़ कर सकते हैं। ऑयल को गर्म होने के बाद ही मैं इसमें वन टीस्पून ज़ीरा डाल दूँगी, जो कि मैंने डाल दिया है। और फोर से फाइव हम रेड चिली ड्राइड यानी कि सूखी लाल मिर्च डाल देंगे साबुत। चाहे तो आप इसे टुकड़ों में तोड़ सकते हैं, मैंने ऐसे ही डाल दी है। जब ये चटकने लगेगी तो हम इसमें वन मीडियम साइज़ की अनियन कट करके डाल देंगे। तो ये मैंने मीडियम साइज़ की अनियन कट कर ली है और इसे भी इसमें ऐड कर दूंगी। अनियन को हम ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे, बस पिंक होने तक भूनेंगे जब उसका पानी अच्छी तरह से निकलने लगे। और बस पिंक करना है, इससे ज़्यादा हमें नहीं करना है। इसके साथ ही मैं आपसे कहना चाहूँगी कि रेसिपी अगर पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। जो लोग नए हैं उन्हें सब्सक्राइब करना है और अपने डियर एंड नियर वंस में शेयर कर दीजिएगा अगर पसंद आए। और इसको एक दफ़ा ज़रूर बना कर देखिएगा क्योंकि ये बहुत yummy होती है। चलिए अब इसमें हमने जो आलू जो इस शेप में कट किए थे, ट्रायंगल एंड स्क्वायर, बिल्कुल बारीक नहीं कट करने हैं, थोड़े थोड़े मोटे कट करने हैं। आलू हमने ऐड कर दिए हैं और आलूओं को ऐड करने के बाद थोड़ा सा तेल में हम इन्हें फ्राई कर लेंगे हल्का सा, कि इनका जब कलर चेंज होने लगे। बहुत ज़्यादा नहीं, बस इतना फ्राई करना है कि इनके ऊपर ऑयल का एक कोट आ जाए और सारे आलू हल्के से येलोइश नज़र आने लगें, ऑयल का इनके ऊपर कोट चढ़ जाए। तो जब आलू हमारे हिसाब से हो जाएंगे थोड़े से फ्राइड, तो हम उसमें पालक ऐड कर देंगे। सारी की सारी पालक ऐसे ही ऐड कर देंगे जो हमने काट कर धो ली थी। और फिर इसमें हरी मिर्च और नमक भी ऐड करेंगे। चार से पाँच अदद हरी मिर्च ले लीजिए, या हरी मिर्च तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे। ग्रीन चिली एंड सॉल्ट दोनों ही चीज़ें, नमक और हरी मिर्च दोनों ही चीज़ें हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लेते हैं, तो आप भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे।
मैंने यहाँ फोर से फाइव ग्रीन चिलीज़ यूज़ करी हैं और and one teaspoon salt add किया है। सॉल्ट जो है सब साग में हम लोग थोड़ा कम ही डालते हैं क्योंकि साग का अपना ख़ुद का भी थोड़ा सॉल्ट होता है। अगर उसमें अंदाजे से ज़्यादा सॉल्ट डाल दें तो वो ज़्यादा हो जाता है, इक्वल सॉल्ट डालें एवरेज तो वो ज़्यादा हो जाता है, इसलिए हम लोग थोड़ा सा कम डालते हैं उस, ताकि अगर कम लगे तो सॉल्ट के लिए हमेशा ये याद रखिएगा कि अगर सॉल्ट कम हो जाता है तो उसको ऐड करके बढ़ाया जा सकता है और अगर ज़्यादा हो जाता है तो उसे कम करना बहुत मुश्किल हो तो जाता है, लेकिन वो कम करना बहुत मुश्किल प्रोसेस होता है और टाइम टेक कंज्यूमिंग भी होता है। तो हम सॉल्ट को थोड़ा कम ही की तरफ, हमें जब भी हम जो भी खाना पकाएं तो उसमें थोड़ा सॉल्ट कम रखें, यही आइडियल कुकिंग होती है। अब ये मैंने पालक भी सारी डाल दी। अब सारे आलूओं को और पालक को और अनियन को, प्याज को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ये देखिए मैंने वन टीस्पून से थोड़ा कम ही सॉल्ट डाला है, वन टीस्पून भी भर के नहीं डाला है क्योंकि आधा ही किलो आलू और आधा किलो ही पालक है, वो बैलेंस्ड हो जाएगा। और फोर फाइव ये मैंने ग्रीन चिलीज़ कट कर ली थी। बस बहुत कम मसालों में बहुत अच्छी ये रेसिपी बनने वाली है। बहुत इजी भी है कि लर्निंग स्टेज पे भी आप इसे बना सकते हैं इजीली। जो बिगिनर्स हैं, जो लर्नर्स हैं, वो भी इसे आराम से ट्राई कर सकते हैं। और अब हम इसे कवर कर देंगे लिड को। पानी इसमें मैंने बिल्कुल नहीं डाला है। पहले फ्लेम को स्लो रखेंगे और फिर तेज़ करके जब आलू गल जाएं, एक दो दफ़ा चेक कर लेंगे, दस पंद्रह मिनट लगते हैं। जब आलू गल जाएं तो इसमें हम इसका पानी सुखा लेंगे। मेरा पानी खुद ब खुद ही सूख गया था लिड खोलने के बाद, इसलिए मैं ओपन बर्तन में बनाती हूँ, उसको कुकर में नहीं बनाती हूँ क्योंकि उसमें आलू बहुत ज़्यादा गल जाते हैं। और जब ये हो जाए तो फिर इसके अंदर आप सॉल्ट को चेक टेस्ट कर लें। अगर सॉल्ट कम लगे तो थोड़ा सा डाल सकते हैं, वैसे कम मेरा तो कम नहीं पड़ा था। और इसमें हम पुदीने की पत्तियाँ यानी कि मिंट लीव्स आखिर में डाल देंगे और इसे डिश आउट कर लेंगे। बस अब सर्व करने के लिए इसमें कुछ भी नहीं डालना है। मिंट लीव्स हमने पैन में ही मिक्स कर दिए थे और ये बहुत ही yummy टेस्टी खुशबूदार, जायकेदार रेसिपी हमारी बनकर तैयार हो गई है। ख़ुद भी खाएं, दोस्तों को भी खिलाएं, दस्तरखान पे भी सर्व करें, मेहमानों के सामने भी रख सकते हैं, lunch box में भी दे सकते हैं। तो इसलिए एक दफ़ा इस रेसिपी को ज़रूर आज़माएं और मुझे कमेंट करके बताएं कि कैसी लगी रेसिपी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, मुझे दुआओं में याद रखें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।